और selling point number 3 अब आता है फकीरी नरेंद्र मोधी अक्सर कहते हैं कि उन्होंने भीक्षा मांग कर गुजारा किया कभी कहते हैं कि 35 साल के लिए कभी कहते हैं 40 साल के लिए करीब 40 साल मैंने भीक्षा मांग करके खाया है मैं 35 साल तक भीक्षा मांग करके खाया है चलो इतनी तो बोलने में गलती हो सकती हैं, 35 साल हो, 40 साल हो, लोग अक्सर भूल जाते हैं, लेकिन सवाल ये कि वो MLA पहली बार बने 2002 में, तब उनकी उमर होगी 52 years, लेकिन उससे पहले 90's में ही पता नहीं कैसे उन्होंने फॉरन टूर्स कर लिये, ये फोटोस देखों उनकी ये और MA की 2 degrees भी कर लिये, ये कैसे हो गया, आप ही बताओ दोस्तों, साल 1990 में, DICOM Model 1 रिलीज हुआ था, जो कि US में लॉंच होने वाला, दुनिया का पहला commercially available digital camera था, लेकिन प्रदान मंत्री मोधी अपने इंटर्व्यू में बताते हैं, कि उन्होंने पहली बार digital camera 1987 या 1988 मे भीक्षा मांगकर यहां पर foreign tour भी कर लिये और digital camera भी खरीद लिये, digital camera के release होने से पहले, वा, क्या फकीरी है, वा, मोधी जी, वा, वा, अपनी कलम को गिर्वी रख चुका एक गीतकार कहता है, कि फकीरी है आपके स्वभाव में, एक फकीरी है आपके स्वभाव में, कभी न कोट बंदी के लिए लाइन में खड़ा कर दिया और खुद घूमते हैं 12 करोड की Mercedes में, एक तरफ तो शास्त्री जी जैसे प्रधान मंत्री देखे हैं देश ने, बताया जाता है कि उनके पास सिरफ दो धोती और दो कुर्ते हुआ करते थे, कुर्ता फटकर इस्तिमाल करने लाइक ना रहे, तो उसे भी रुमाल बना लेते थे लाल बहादुर शास्त्री जी, लेकिन प्रधान मंत्री मोदी की US विजिट की इन फोटोस को देखी, एक दिन में चार बार कपड़े बदलते हैं, प्रिंट में लिखेगा इस आर्टिकल को देखिए, उत्रा खंड और ह इस हेड़ गेर्स की कलेक्शन दिखाई है इस आर्टिकल में, और इस इंडियन एक्स्प्रेस के कॉलाज को भी देखिए, अगर ये फकीरी वाली बात भी नहीं बैठती लोगों में, तो इस सब के बाद अगला हतियार आता है, कि इनको भगवान का अवतार ही बना दो, ये बनाने लग गए, पूने में एक बीजेपी वरकर ने नरेंदर मोधी के लिए मंदिर बना दिया, गुजरात में इनका एक मंदिर बना, तमिल नाडू में इनके लिए एक मंदिर बना, क्या मजाक चल रहा है ये, ये इकलोते नेता नहीं है, जिने भगवान से कंपेर किया एक समय पर एडॉल्फ हिटलर को भी जीजस से कंपेर किया जाता था, राजनीती में हिटलर की एंट्री की तुल्ला की जाती थी जीजस के रेजरेक्शन से, लेकिन उस समय ये सवाल उठा कि ये बात जमेगी कैसे, जीजस तो शांती की मुरत थे, सूली पर भी चड़ाया गया उन्हें, तब भी उनके दिल में कोई नफरत नहीं थी, बोले कि हे भगवान, उन्हें माफ करना, जबकि हिटलर तो नफरत का सौधागर था, तो कैसे जीजस का इस्तिमाल किया जाए नफरत फेलाने के लिए, और हिटलर को उससे भी कंपेर किया जाए, इसके लिए हि दिकत वही आ जाती है, कि नरिंदर मोधी तो नफरत फेलाते हैं, लेकिन शीराम की सूरत में दिखती है, विनमरता, सौम्यता, करुणा, राजा रवी वर्मा की इस आइकॉनिक पेंटिंग को देखी है, राम दरबार, जो कि हमारे देश के करोड़ों घरों में लगी हुई नफरत खोर एजेंडा के लिए, 2016 में एक BJP MP ने कहा कि मुसल्मान तो रावन के डिसेंडेंट्स हैं, वाटसाइब माफिया वालों ने हमारे हिंदू स्क्रिप्चर्स में एक जूटा कोट इंसर्ट कर दिया, धर्महिंसा तथैवचर, जो चीज किसी वेद पुरान में नही थी, इन्होंने जबर्दस्ती अपना नफरत खोर एजेंडा बीच में गुसा दिया हुसी, धर्महिंसा तथैवचर, आपको जान करके आनंद होगा कि ये किसी ही भी ग्रंट में कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है, और इससे आपके रोंग्टे भी खड़े हो जाने अपने नफरत खोर एजेंडा को फैलाने के लिए, लेकिन अब बहुत से हिंदूओं को इनका एजेंडा समझ में आ गया है, इस तरीके का हमारे धर्म के साथ खेलवाड करना लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए ये काड भी अब फैल होता जा रहा है, तो इन बीजेपी वालों ने क्या सोचा कि अवतार से एक लेवल नीचे इन्हें सर्वगुंड संपन शक्तिमान दिखाया जाए, लेकिन किसी को यहाँ शक्तिमान बनाने का सबसे असान तरीका है कि दूसरी साइड वाले की इमेज नीचे गिराओ, इसलिए इनके आईटी सेल ने राहुल गांधी को पपू बना दिया, वाट्सैप पर इनकी आधी अधूरी क्लिप्स तोड मरोड के दिखाई जाने लगी कि जैसे राहुल गांधी में तो कोई समझ ही नहीं है, वो तो बिलकुल बेवकूफ इनसान है, लेकिन सच्चा ही यह है कि विछले 10 साल में PM मोधी जी ने एक भी प्रेस कॉनफरेंस नहीं करी, कोई अंस्क्रिप्टिड इंटर्व्यू नहीं किया, जबकि राहुल गांधी ने दिल्ली उनिवर्सिटी से लेकर हारवड उनिवर्सिटी तक लेक्चर दिये है, लोकों से ठेड़ सारी हर साल दो साल अंस्क्रिप्टिड दरेंद्र बोधी वही हैं, जो नाले से निकलने वाली गैस से चाय बनाने की बात करते हैं, कहते हैं कि पसीने से मूँ पोच लेता था तो ग्लो आ जाती थी, कभी ये climate change को डिनाय करते हैं कि गर्मी नहीं बढ़ रही, बल्कि हमारी गर्मी सहने की शक्ती कम हो रही है, तो क एक दफ़ा मोधी दूसरे देश में गए थे, वहाँ भारत का रास्ट ये गान चल रहा था, और ये बीच में ही चलने लगे, ऐसी कल्ती किसी से भी हो सकती है, लेकिन बात मैं यहाँ पर ये बताना चारहूं कि प्रधान मंत्री मोधी की भी funny clips बहुत सारी हैं, दूसरों को पपू बोलने से पहले अपनी clips पर नजर डाल लो, और अभी तो एक बहुत भेतरीन मौका मिला है, हमारे former Supreme Court के judges ने राहूल गांधी और नरेंदर मोधी दोनों को एक one-on-one debate के लिए invite किया है, राहूल गांधी तो इस invitation को अबीड़ी accept कर चुके हैं, लेकिन नरेंदर मोध अबी भी चुप है, अगर ऐसा होता है तो जनता के लिए भी एक बड़ा सीधा मौका होगा देखने का कि नरेंदर मोधी और राहूल गांधी में से कौन ज्यादा समझदार है, कौन ज्यादा intelligent है और कौन ज्यादा capable leader है देश के लिए, लेकिन नरेंदर मोधी अगर इस debate से भागते हैं और जवाब ही नहीं देते, तो समझ जाना कौन यहाँ पर बैठतर है, इस cult of personality में प्रधान मंत्री मोधी का सबसे बड़ा काड है, सब जगे है फोटो चिपकाओ, बचपन में मैं सोचता था कि यह Coca-Cola जैसी drinks की ads कियों आती हैं TV पर, हर कोई तो जानता है कि Coca-Cola पर नरेंदर मोधी, सड़क पर पोश्टर छपे हैं, Google Ads पर करोडों खर्च करके अपना चेहरा दिखा रखा है, हर एक सरकारी स्कीम के इस्तिहार पर, रहे यह सब तो छोड़ो COVID वैक्सीन के सर्टिफिकेट पर भी नरेंदर मोधी, सेलफी पॉइंट्स तक बना डाले इनो और गोधी मीडिया के आंकर जो दिन रात चाटू कारिता करते हैं, वो अलग हर जगहे नरेंदर मोधी, एक गायक थे Jim Morrison, उन्होंने कहा था कि जो मीडिया को कंट्रोल करता है, वो दिमाग को कंट्रोल करता है, लेकिन एक और सिंगर थे, बॉब मारले, उन्होंने कहा था कि लोग पूछ रहे हैं कि भारत में सब चंगासी है, तो 2022 में सब रिकॉर्ड तोड़ते हुए, सबा दो लाक लोगों ने भारती नागरिकता क्यों छोड़ दी, इस मोधी मैजिक के खतम होने का सबसे बड़ा सबूत यही है, कि बीजेपी को दूसरी पार्टियों के उन नेत अगर मोधी मैजिक अब सही में बचा होता, तो मोधी के नाम से ही चुनाव जीता जा सकता था, इन बाहर के नेताओं को लाने की जरूत नहीं थी अपनी पार्टी में, यह जूट, डर और नफरत फैलाने की जरूत नहीं थी, इस वीडियो में तो मैंने आपको नरेंदर मो को तभा करने में लगे हुए हो, हमारे इस मिशन 100 करोड पर लगे रही है, यह देखकर खुशी होती है कि कि किसी का कॉमेंट आता है, यह कहते हुए कि आपने एक वीडियो को 850 लोगों के साथ शेर किया वटसेप पर, कहीं पता चलता है कि प्रोजेक्टर स्क्रीन पर देश के सम्विधान को बचाना है, वोट करने जरूर जाना और अपने आस पास के 10 लोगों को कन्विंस करना वोट करने के लिए, वोट करना इस नफरत और जूट के खिलाफ, मुझे यकीन है कि हमें खटे मिलकर देश को बचा लेंगे, अगर आपने इस ब्रेन बोशिंग